जी अस्सलाम वालेकुम, welcome to Pakistan stocknetic. उम्मीद है कि आप तमाम दोस्त खैरियत से होंगे और आज का दिन भी trading के हवाले से अच्छा गुजरा होगा। माज़रत के साथ आज वीडियो जो है वो काफ़ी लेट हो गई। आ, आज जो है जी वो मार्केट ने 28 पॉइंट निकाले हैं। एक वक्त में मार्केट जो है वो थोड़ा परफॉर्म करती हुई नज़र आ रही थी, लेकिन उसमें थोड़ा सा ये आंसर मौजूद था कि शायद मार्केट जो है वो आज कुछ सस्टेन कर जाए, क्योंकि मार्केट ने कल जो है वो अच्छे खासे पॉइंट डाले थे और आज भी एक वक्त में मार्केट जो है वो पॉजिटिव रही। हाई जो है वो मार्केट का तैंतालीस हज़ार छः सौ चवालीस का था, तो क्लोजिंग इसने दी है तैंतालीस हज़ार तीन सौ सैंतीस पर, तो तकरीबन को तीन सौ पॉइंट्स का डिफरेंस है कि मार्केट 300 पॉइंट्स के करीब जो है वो पॉजिटिव हुई, लेकिन उसके बाद सस्टेन नहीं कर पाई। मार्केट के ऊपर आज अच्छी खासी जो है वो प्रॉफिट टेकिंग के काले बादल छाए रहे। आ, लोगों ने ज़रूर की होगी, अगर आपके पास होगी तो यकीनन आपने भी प्रॉफिट टेकिंग की होगी। आगे चलते हैं और ऑल शेयर की बात करते हैं। सिर्फ 50 पॉइंट की कमी है। के एम आई थर्टी की बात करें तो 70 पॉइंट्स का इजाफा है। देखिए ये जो इजाफे हैं, अगर आप इसको थोड़ा सा गौर फरमाइए और ये एक लाइन बना लें तो ये आप लाइन आपको क्या बता रही है? ये लाइन आपको ये बता रही है कि चीज़ें जो हैं वो सस्टेन नहीं कर पा रही। लेकिन ये जिस वक्त हम कैंडल स्टिक पे जाएंगे तो वहाँ पर थोड़ा समझने की कोशिश करेंगे कि मामलात जो हैं वो किस कदर नीचे जा सकते हैं। आगे चलते हैं और बात करते हैं सर्किट ब्रेकर की। आज जो है वो माशाल्लाह से पांच कंपनियां जो हैं वो अपर कैप हैं। बी आर आर एक बार फिर हुआ, तारे ग्लास फिर हुआ। देखिए बी आर आर के हवाले से मैंने कल जो थी वो थोड़ी सी गुजारिश की थी कि सर ये इसके ऊपर मैं काम कर रहा हूँ, मेरे पास इसकी होल्डिंग है। अब कुछ दोस्तों के आज मुझे मैसेजेस आए कि जी आपके कहने पर जो है वो हमने बी आर आर खरीद लिया है। सर मैंने तो किसी को नहीं कहा कि आप खरीदें, मैंने तो सर सिर्फ जिक्र किया था। ये जसारत मैंने ज़रूर की थी कि बताने की कि मैं इसके साथ ये और तीन चार कंपनीज और हैं जिन पर काम कर रहा हूँ। देखिए सर अगर तो आपको हुआ है प्रॉफिट तो आपको मुबारक हो, खुदा ना खास्ता अगर आपका लॉस हो जाए तो सर मुझे नहीं बताना। तो मैंने नहीं किसी से कहा कि वो ख़रीदे और ना ही मैं ये कह रहा हूँ कि वो बेचे। आप अपना फैसला खुद फरमाइए। अब आगे चलते हैं, आगे चलते हैं और देखते हैं कि ग्राफिकल व्यू क्या कहता है। ग्राफिकल व्यू में आज टेक्नोलॉजी सेक्टर जो है वो लीड किए हुए है और लास्ट पे है textile spinning. Top ten symbols की बात करें तो हैस्कॉल में अच्छा खासा वॉल्यूम रहा, वॉल्यूम तो बहुत अच्छा था पच्चीस मिलियन का, लेकिन देखना ये होगा कि ओवरऑल मार्केट का जो वॉल्यूम है वो कि अभी तक मैंने नहीं देखा, कैंडलस्टिक को देखा है ना ही मैंने वॉल्यूम को देखा है, तो उसको ज़रा चेक करने की कोशिश करेंगे तो फिर थोड़ा अंदाज़ा होगा कि मार्केट का रुख किस तरफ हो सकता है मुमकिना तौर पर, क्योंकि कोई भी चीज़ सर जी पिन पॉइंट नहीं की जा सकती।
बात करते हैं कैंडल की, तो आज जो है देखिए ये जो कैंडल बनती है ना ये वाली, ये ज़ाती तौर पर मुझे बिल्कुल पसंद नहीं है। अगर आप गुज़िश्ता जायज़ा लें तो ये कैंडल भी दुरुस्त नहीं थी इतनी, ये थोड़ी थोड़ी सी ठीक थी, लेकिन चूंकि मार्केट ने यहाँ डबल टॉप बनाया था तो डबल टॉप के हवाले से थोड़े खदशात का इजहार होता है कि चीज़ें जो हैं वो शायद इससे ऊपर ना जा पाएँ। इसी तरह आज की जो कैंडल है उसमें भी अच्छा खासा सेलिंग प्रेशर जो है वो आपको नज़र आ रहा है। लोगों ने चीज़ों को बेचा है, आज प्रॉफिट टेकिंग की है। लेकिन इससे दो दिन पहले जो है मार्केट अपने बॉटम को एक बार टच कर चुकी है। अब ये बॉटम थंब रूल के मुताबिक नहीं है, मैं अपनी हर वीडियो के मुताबिक मैं ये बात गुजारिश करने की कोशिश करता हूँ कि ये मेरी मेरा एज्यूम किया हुआ है कि मेरे नज़दीक शायद ये एक अच्छा लेवल है। तो वहां से चूंकि मार्केट पलट चुकी है, लिहाजा ये एक अच्छा साइन है। लेकिन आज मार्केट पर इस तरह से सेलिंग प्रेशर का आना ये कोई इतनी अच्छी बात नहीं है। लेकिन हर चीज़ के साथ लेकिन का लफ्ज़ आना बड़ा ज़रूरी है, और वो ये है कि गो के आज कैंडल जो है वो रेड बनी है और इसके साथ साथ मार्केट के ऊपर अच्छा खासा सेलिंग प्रेशर भी है। लेकिन आप ये गौर फरमाइए कि इसको मैं थोड़ा बड़ा कर देता हूँ और मैग्नीफाई ग्लास यूज़ करते हैं। अब आप ये गौर फरमाइए ज़रा कि मार्केट का आज मार्केट की जो क्लोजिंग है एग्जैक्टली तकरीबन 50 पॉइंट का 30 पॉइंट्स का फर्क है सिर्फ, लेकिन तकरीबन तकरीबन मार्केट ने क्लोजिंग वहीं दी है जिस जहां पर मार्केट ने कल क्लोजिंग दी थी। अब ये चीज जो है इसको मैं कंपेयर करना चाहूंगा आज से कोई चार पांच दिन पहली सिचुएशन के साथ। ऐसी ही कैंडल बनी थी, उससे एक दिन पहले तकरीबन तकरीबन इसी जसामत की ग्रीन कैंडल बनी थी। अब उस कैंडल में और इस पैटर्न में क्या फर्क है ये जरा थोड़ा सा मुलाहिजा फरमा लीजिए और फिर वीडियो को इख्तिताम की तरफ चलते हैं। इस चीज को देख लीजिए कि ये दोनों कैंडल्स, रेड कैंडल का बॉटम और ग्रीन कैंडल का टॉप एग्जैक्टली आपको एक ही लाइन में नजर आ रहे होंगे तीस पॉइंट के फर्क के साथ। लेकिन जब चीजें चालीस पैंतालीस हजार के लेवल पर डिस्कस की जा रही हों तो वहां पर सौ पचास पॉइंट कंसीडर नहीं होते। बहरहाल अगर आप करना चाहें तो जरूर करें ये, लेकिन ये एक मेरी अपनी राय है। अब इसी तरह का जो पैटर्न है वो यहां पर बना था आज से ठीक जो है तकरीबन पांच से छह दिन पहले। अब आप इसको गौर फरमा लीजिए, मैग्नीफाई ग्लास लें और इसको आप देखिए। अब यहां पर आप ये गौर फरमाइए कि रेड कैंडल का बॉटम ग्रीन कैंडल के टॉप से काफी नीचे है, तो यहां से आपको चीजें समझ में आनी चाहिए, क्योंकि एनालिसिस करते वक्त जब हम टेक्निकल एनालिसिस करते हैं तो उसमें इन तमाम चीजों को मद्देनजर रखना जरूरी होता है कि कोई कैंडल शुरू कहां से हुई, खत्म कहां पर हुई, उससे पहले कौन सी कैंडल की, तो देखिए क्योंकि आने वाले वक्त के बारे में तो प्रेडिक्शन ही की जा सकती है ना, और प्रेडिक्शन जो होती है वो हमेशा हिस्ट्री की बुनियाद पर होती है। एनालिसिस तो सारा खड़ा होता है आपकी हिस्ट्री के ऊपर, तो इसलिए हमने हिस्ट्री को ही देखना होता है। तो ये चीज आप मुलाहिजा फरमाइए कि यहां पर जो है, जो रेड कैंडल बनी थी उसने अपने गुज़िश्ता ग्रीन कलर की जो कैंडल की थी उसके नीचे क्लोजिंग दी थी, जबकि आज जो है उसने एग्जैक्टली ग्रीन कैंडल के टॉप पर जो है वो क्लोजिंग दी है। तो दोनों में थोड़ा डिफरेंस है, इसलिए मैं आज की जो सिचुएशन है इसको थोड़ा प्रीवियस जो सिचुएशन थी उससे थोड़ा बेहतर समझता हूं। लेकिन यहां पर चीजें टॉप पर थी और यहां पर चीजें जो है वो थोड़ा नेगेटिव सेंटीमेंट के साथ चल रही हैं। यहां पर चीजें जो थी वो पॉजिटिव सेंटीमेंट के साथ चल रही थी। शायद मैं बात कुछ ज्यादा ही वो क्या कहते हैं गुम-गु की कैफियत ना क्रिएट कर दूं कहीं, तो मैं इसको मजीद थोड़ा सादा करने की कोशिश करता हूं कि जब ये सिचुएशन बनी थी उस वक्त जो सेंटीमेंट था मार्केट का वो भी पॉजिटिव था और ट्रेंड भी पॉजिटिव था, क्योंकि मैं अगर कभी मुझे टाइम मिला तो इसको एक्सप्लेन करूंगा। जबकि यहां पर जो है वो ट्रेंड तो अभी नेगेटिव नहीं है मेरी नजर में, ट्रेंड तो पॉजिटिव है। जब तक मार्केट इस लेवल से नीचे नहीं आती, मेरी जाती राय है कि ट्रेंड पॉजिटिव है, लेकिन मार्केट का जो सेंटीमेंट है वो नेगेटिव है। लिहाजा यहां पर दोनों चीजें पॉजिटिव थी और यहां पर एक पॉजिटिव है और दूसरी नेगेटिव है। इस चीज को भी जरूर जहन में रखिएगा अगर आपको नई बाइंग या सेलिंग करने जा रहे हैं। आखिरी बात जो हमने आज डिस्कस करनी है वो है आज का वॉल्यूम। वॉल्यूम पर अगर आप थोड़ी नजर दौड़ाएं तो आज लगने वाला जो वॉल्यूम है वो कल की निस्बत थोड़ा कम है, लेकिन उससे दो दिन पहले जो वॉल्यूम लगा है उसके तकरीबन करीब करीब है। लिहाजा मार्केट में वॉल्यूम कम हो रहा है। तो मार्केट के अंदर वॉल्यूम का कम होना ये भी नेगेटिव सेंटीमेंट को जाहिर करता है। इसलिए ये जो मैं बार बार ये सेंटीमेंट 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 की जो है वो तकरीर करता रहता हूँ वीडियो के अंदर, ये सर जी बड़ी अहम चीज़ है। चले मैं आज इसको थोड़ा सा एक्सप्लेन कर ही देता हूँ। हमेशा जब ट्रेंड बदलता है, मसलन चीज़ें नीचे आ रही हैं और फिर उसके बाद ऊपर चली गई, या चीज़ें ऊपर जा रही हैं और फिर नीचे आ रही हैं। हमेशा याद रखिएगा, पहले सेंटीमेंट बदलता है फिर ट्रेंड बदलता है। अगर सेंटीमेंट जो है वो नेगेटिव होना शुरू हो जाए तो फिर चीज़ें ट्रेंड को चेंज कर देती हैं। मेरी बात समझ में आ गई? सेंटीमेंट और ट्रेंड ये दो मुख्तलिफ चीज़ें हैं। सेंटीमेंट पहले बदलता है, ट्रेंड बाद में बदलता है। जो लोग समझ लीजिए कि रिस्क लेने वाले हैं वो सेंटीमेंट को देखकर पोजीशन लेते हैं और जब ट्रेंड बदलता है तो वो एग्जिट ले लेते हैं। <laughs> ठीक है, ये चीज़ आज मैं थोड़ी सी बताता चलूं कि जो लोग trading साइकोलॉजी जानते हैं वो सेंटीमेंट पर खेलते हैं, वो ट्रेंड पर नहीं खेलते। ट्रेंड और चीज़ है, सेंटीमेंट और चीज़ है। यूट्यूब उठा के देख लीजिए, आपको ट्रेंड ही ट्रेंड मिलेगा। सेंटीमेंट की बात करते हुए बहुत कम लोग मिलेंगे। अल्लाह हाफिज़।